हाद दूस्तों रादे रादे आप सभी का हमारे रिस्टोरंट फैमिली रिस्टोरंट में शौकत है तो आज मैं आप लोगों को बताने वाला हूं एकदम इजी और सारा लिग दम बिल्कुल बर्गर बरनने की रेश्पी तो मैं सबसे पहले अपने मार्केर से जाकर के पाव लेके आना है पाल आने के बाद हमें उसमें कुछ चीजियां जो बहुत में इंट्री होएं जैसे प्याज हो गया टमाटर हो गया खीरा हो यह जरूरी होते हैं तो उसको लाकर करके हम प्याज को छेलेंगे चेलने के बाद में प्याज को काट लेते हैं और काटने के बाद म पाव को जो है, और टिकिया को नो गिकीफोंतिया लडिट बना के रखा ख़ए और पाव वह पाव और टिकिया को अर के पना भट में लोग फिले मपर हम इसको गर्म करते हैं और दिरेदेडे जैसे ही उसको चुम गर्म करते जाएंगे Hai तो अब दिछ Nouा sort eyes लिए हम मार्केट से बॉइ आ चुके है मैं रहाँ पाव आ चुका है यह पाव आ चुका है इसको हम बीच से काटेंगे अधा इधर अधा अधा अधर ओन उसके बाद में इसको काटनेक बात हैँ हम लाते हैं तिक्या तो आप देख रहे हैं कि जिसा हम पाव और टीकिया दोनों को धीरे आच में हम इसको पकाएंगे धीरे-धीरे हल्का अल्ल डॉल करके जो भी आलो रिफाइन घी है जैसा भी यह जो भी ऑप उपके हल्की आच में डाल करके पाव और टीकिया को पका सकते हैं तो हम अपने काम को जारी रखे हैं मारा टिक्किया और पाव पक रहा है तो आप अपने घर पर भी इससे ट्रॉई मार सकते हैं बहुत ही आसान तरीका इसमें कुछ एडिशनल नहीं लगना है इस पाव आपको बाहर से लाना बाकि सब कुछ तुमारे पास ही रहता है आपके रस्वी में हर एक चीजें हैं भाई आपके बास आलू भी है आयल भी है और पाव आप मार्केट से बंगा ही सकते हैं तो दोनों चीजों को कि अखटा करने सुब टोमाटर प्याट धनिया तो जर्नली चीजा है कोई भी अपने मार्केट से ला सकता है फिर पहले से होता है स अब बास में हरा तो जीतना ही हल्की आँच में है और तो यह हूं पर लाल हो जाए दोने साइड में तभी उस्वे में हमैं अफ़ जयिए अथाना है हूं यह जो कि रहत्व तम आप से हमने तो अब ही जयसकि हमने फिल्म करतेफे चर दिया चूकि भहत ज्यादे धीमत आप पुर्एन में मैंने बिताया इसको तो अब सुम्झे जिए कितना ध्यान से पका सकते हैं जो कि इस को हम आच पर दूमने राहिए इसके साथ में पकाना भी जलना भी नहीं चाहिए एये जैसे ज्ञादा थे अधुदे तो आप लोग वीडियो को लाश्ट तक जो है देखे हम कैसे आपको इजी तरीके से बर्गर बनान बताएं कि तम रिस्टोरेंटी जैसे मिलाब चाई नहीं जी एक दम कि मेले अपने वहां पर जहां पर हम पाव को बनाते हैं अची तरीके से अब इसमें सबसे पहले हल्का खटा सॉस और हल्का मीठा सॉस में डालेंगे यह रहा मीठा सॉस देखे दिखने हम कितना अच्छा लग रहा है और हम इस पर डालेंगे सबसे पहले प्याज प्याज पाक बराबर होता है इसलिए हमको दो प्याज रखना पड़ता है और दो खीरे हो गए अज इसके स्वाद के लिए हम डालेंगे चाट मसाला अब इसके उपर भी डालेंगे चाट मसाला चाट मसाला डालने के बाद में हम डालेंगे इस पर टिकिया क्याज अब टिकिया वहां पर रखा यह यह लोग चोर है और अपको ता दूचिया ऑपड़ने डालने के बनाता हो उन्तों यह हम यह पर दालते है वेच तो बेज में रहता है बंधा बंधा याई और गाज़ेज अब इसमें भी अपने डाला चाट मसाला अब इसमें फिर वह परकी दिया खटी और मिठी सॉच डालने के बाद में हम इसमें डालते हैं जो मेन होता है बर्गर का मिनीच और मिनीच आप किसी भी कमपनी के रखें लेकिन जो यह हमारी कमपनी इससे च्छा है यह टॉप ब्रांड है हमारे यहां की तब आप दें मियूनिट ड़ने पाद कितना खुब्सूरत लग रहा है बर्गर अब हम इस पर रखेंगे इसका उपर वाला पाव का दूसरा भाग था हमारा जो है वो बनके रेडी हो चुका है कि अना हमारा बर्गर हमारा बनके रेडी हो चुका है आप देखे रहें कितना अच्छा लग रहा है तो यह किसी भाई को खाना है बर्गर तो आप हमारे रादे किष्णा फिम्ली देश्टंड में आप विजिट कर सकते हैं आपको जो है एक से यह कम हो को आप लोग जुरूर दें आप सुभी का हमारे रादे किष्णा में मोस्ट बेलकम थांक यू लब यू आप लोग देखिए कि बरगर मारबन के रेडियो चुका दिखने में कितना खुब सुरत लग रहा है तो आप खुद सोले हैं अगर हम लोग इतना मटेल लाले हैं इतना दिखने में खुश्वू लग रहा है खुब सुरत लग रहा है तो खाने में कितना टेस्टी होगा आप देखिए रहे हैं लव यू लव यू लव यू किस्टोमर हमारा उदर बैट के बेट कर रहे हैं थाइंग